नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भारत भूषण है, आप देख रहे हो JCB computer. फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका कोई भी प्रिंटर है उसमें ग्रीन लाइट कंटिन्यू ब्लिंकिंग कर रही है या Red light भी ब्लिंकिंग कर रही है या फिर आपकी BIOS आईसी है वो खराब हो गई है, तो आप किस तरह से उसको चेक कर सकते हो। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपने अपने रीसेटर को ओपन करना है। उसके बाद आपने अपने जो मॉडल नंबर है उसको सिलेक्ट कर लेना है और पोर्ट जरूर सिलेक्ट करना है आपने। उसके बाद ओके करना है और उसके बाद आपने ये वाला ऑप्शन चुनना है। उसके बाद आपने हेड आईडी इनपुट पे क्लिक करके ओके करना है और यहाँ से आपने चेक करना है। अभी मैंने प्रिंटर कनेक्ट नहीं किया है इसलिए चेक नहीं होगा, फिर भी मैं आपको बताता हूँ। अगर इस पे हेड की आईडी आ जाती है तो आपकी BIOS आईसी बिल्कुल ही ठीक है। उसके बाद एक चीज और चेक करनी है आपने, इसको फिनिश कर देना है और वापस से आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है इस पे, और उसके बाद आप नीचे आओगे तो मेन बोर्ड है जो आपने यहाँ पर सिलेक्ट करना है। मेन बोर्ड चुनने के बाद फ्रेंड्स आपने सबसे नीचे वाला ऑप्शन चुनना है और उसके बाद आपने ओके कर देना है। फ्रेंड्स, आपने यहाँ पर अनटिक करना है और उसके बाद आपने चेक पे क्लिक करना है। अगर आपका सीरियल नंबर आता है तो आपका प्रिंटर ठीक है, अगर सीरियल नंबर नहीं आता है तो आपने यहाँ पर सीरियल नंबर डाल देना है, जिस तरह मैंने डाल दिया। उसके बाद परफॉर्म पे क्लिक करना है। प्रिंटर थोड़ा सा टाइम लेगा और उसके अंदर सीरियल नंबर डल जाएगा। आप सीरियल नंबर कोई भी डाल सकते हो, अपना मोबाइल नंबर, कुछ भी अपना नाम, बट वो टेन डिजिट का ही होना चाहिए, टेन से कम नहीं होना चाहिए और ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। हेड आईडी आपने छोड़ देनी है। अगर वेस्टिंग पैड रीसेट करना है तो आपने यहाँ से भी कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट करना है, आपने फिर नेक्स्ट करना है और फिर नेक्स्ट करना है। फ्रेंड्स, जो ये सेटिंग बता रहा हूँ ये बिल्कुल ही देखने लायक है। अगर आपने ये वीडियो स्किप कर दी तो आपको ये वीडियो देखने का कोई फायदा नहीं रहेगा। फ्रेंड्स, जो ये वैल्यू होती है यहाँ पर, ये चार होती है और ये माइनस चार होती है। फ्रेंड्स, अगर इससे ज़्यादा या कम वैल्यू यहाँ पर होगी तो आपके प्रिंटर की जो प्रिंटिंग है वो अच्छी नहीं आएगी, या तो डबलिंग आएगी या फिर उसमें थोड़ी सी बैड क्वालिटी आ सकती है। उसके बाद आपने नेक्स्ट करना है। यहाँ पर आपने सात डालना है। जो मैं ये सेटिंग बता रहा हूँ ये एक नंबर की जो क्वालिटी होती है उसके लिए बता रहा हूँ। ये सात इसलिए है, जो आपका स्पेस होता है प्रिंटिंग का, लाइनिंग आ जाती है प्रिंटिंग में, तो उसके लिए आपने यहाँ पर सात डाल देना है। बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी, वो लाइनिंग नहीं आएंगी और जो हेड की इंक है पेपर पर बिल्कुल सीधी गिरेगी। उसके बाद आपने इनपुट कर देना है। इनपुट के बाद आपने नेक्स्ट पे जाना है। फ्रेंड्स, जो ये होती है यहाँ पर, अगर हमारी खड़ी लाइन आ रही है, मतलब कि जो सीधी लाइन आ रही है पेपर के टाइप में प्रिंटिंग करते टाइम, उसके लिए होती है। यहाँ पर आएगा सिक्स और यहाँ पर आएगा थ्री।
उसके बाद आपने इनपुट कर देना है और उसके बाद नेक्स्ट करना है। फ्रेंड, ये होता है स्पीड के लिए। अगर आपकी जो स्पीड आप बढ़ाना चाहते हो या कम करना चाहते हो, ये नॉर्मली तीन पे होती है यहाँ पर। अगर आपने अच्छी और क्वालिटी करनी है तो आप टू कर सकते हो। अगर स्पीड आपने प्रिंटिंग की बढ़ानी है तो आप ये चार कर सकते हो, पाँच तक भी कर सकते हो, बट थोड़ी क्वालिटी के लिए आपने कंप्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। अगर आप दो कर दोगे, दो में बहुत ही अच्छी क्वालिटी आएगी, बहुत ही अच्छी। बाकी जो प्रिंटर पीछे से आते हैं उनमें तीन होता है, आप यहाँ तीन करके इनपुट कर सकते हो। आप यहाँ से स्पीड बढ़ा सकते हो प्रिंटिंग की और कम भी कर सकते हो। उसके बाद इनपुट करने के बाद आपने नेक्स्ट करना है। फ्रेंड्स, जो ये सेटिंग होती है ये क्या होती है, मतलब जूम करने के लिए, जूम वाली प्रिंटिंग के लिए या कम करने के लिए। अगर आपकी फैली फैली प्रिंटिंग आ रही है, बड़ी बड़ी प्रिंटिंग आ रही है, तो ये सेटिंग करनी आपने जरूरी है। फ्रेंड्स, यहाँ पर होता है सिक्स और यहाँ पर होता है फोर। उसके बाद आपने इनपुट कर देना है और उसके बाद नेक्स्ट करना है। फ्रेंड्स, ये भी क्वालिटी के लिए होती है, ये सारी डबलिंग के लिए होती है। थोड़ी सी डबलिंग आने लग जाए तो उसके लिए आपने ये बिल्कुल अच्छी तरह से देखना है। यहाँ पे आपने ट्वेल्व करना है, यहाँ पे टेन करना है और यहाँ पे फोर्टीन और यहाँ पे सेवन और फ्रेंड्स यहाँ पर माइनस टेन, यहाँ पे माइनस ट्वेल्व, यहाँ पे माइनस नाइन और यहाँ पे माइनस टू। फ्रेंड्स, ये सेटिंग आपने देख लो अच्छी से। अगर ये आप सेटिंग कर लोगे तो आपकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त मिलेगी आपको। उसके बाद आपने इनपुट करना है, फिर नेक्स्ट करना है फ्रेंड। उसके बाद आपने फिर नेक्स्ट कर देना है और फिर नेक्स्ट करना है और फिर फिनिश कर देना है। फ्रेंड्स, जो ये सेटिंग आप कर लोगे तो आपके प्रिंटर की क्वालिटी बहुत ही अच्छी आएगी। कभी-कभी आप सोचते हो कि आपका हेड खराब हो गया, हेड खराब नहीं होता, ये जो डाटा है आपका खराब हो जाता है, इस कारण से ही आपकी क्वालिटी खराब आती है। अगर आप नई BIOS चेंज करते हो तो नई BIOS चेंज करने के बाद भी आपने ऐसा करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक्स।